नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। ट्रांसपोर्ट नगर में बिल्डिंग गिरी, बड़ा हादसा हुआ। ऐसी हृदय विदारक घटना जिसने तमाम बदहाल व्यवस्थाओं की पोल खोल दी। हादसे का फिर जिक्र करें तो बीते शनिवार यानी 7 सितंबर 2024 की शाम कई परिवार उजाड़ गई। कहने को तो ये केवल रोज की तरह एक शाम थी, पर शाम को जो हुआ वो बहुत भयावह था, दर्दनाक था। राजधानी के ट्रांसपोर्ट नगर स्थित एक 3 मंजिला इमारत भरभराकर गिर गई, जिसमें दबकर 8 लोग अचानक काल के गाल में समा गए तो 28 लोग घायल भी हुए। वैसे तो इस मामले पर सरकार ने जांच बैठा दी है, बिल्डिंग गिरने का कारण भी सामने आ जाएगा, पर 30 साल पहले अस्तित्व में आया राजधानी का ट्रांसपोर्ट नगर, जहां से सरकार को करोड़ों का टैक्स मिलता है, हमारी सुस्त व्यवस्था के चलते बदहाल हो गया है। लोगों के ट्रांसपोर्ट नगर में हादसे पर बिल्डिंग मालिक पर खूब सवाल उठाए, पर ट्रांसपोर्ट नगर की खराब और बदहाल व्यवस्था का जिम्मेदार कौन है, इसका जायजा CNEWS Bharat की टीम ने पहुंच कर लिया तो पता चला कि ऐसे और भी हादसे घटित हो सकते हैं अगर व्यवस्थाएं ठीक नहीं हुई। तो आपको लेकर चलते हैं उसी ट्रांसपोर्ट नगर जहां हादसा हुआ। हम हादसे की जगह को दोबारा देखने के साथ-साथ ट्रांसपोर्ट नगर की उस व्यवस्था से भी आपको रूबरू कराएंगे जो अब तक पर्दे के पीछे है। तो देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। ट्रांसपोर्ट नगर राजधानी का वो महत्वपूर्ण केंद्र जहां से पूरे जनपद या पूरे राज्य में ही नहीं बल्कि पूरे देश में आवश्यक वस्तुओं का आदान प्रदान होता रहता है और सरकार को यहां से खासी टैक्स की कमाई भी होती है। उसके बावजूद आज भी यह ट्रांसपोर्ट नगर बदहाल व्यवस्थाओं की भेंट चढ़ गया है। यूं तो इसकी चर्चा कभी जल्दी नहीं होती थी, पर बिल्डिंग हादसे के चलते ये बड़ी चर्चा में आ गया। तो देखते हैं ट्रांसपोर्ट नगर का वो सूरत हाल जिसको अभी तक किसी ने देखा नहीं, जो कई अन्य हादसों को खुलेआम निमंत्रण दे रहा है।
कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं जिनको शब्दों में व्याख्या करना संभव नहीं, क्योंकि वो हृदय विदारक घटनाएं होती हैं। और आज हम इस समय घटना बताने चले हैं ट्रांसपोर्ट नगर का, जो कि शनिवार को एक बड़ी घटना यहाँ पर हुई थी। मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि शनिवार शाम को लगभग लगभग सवा पाँच बजे एक बिल्डिंग, जो कि जिसमें तमाम तरह के ऑफिस थे, तिमंजिला बिल्डिंग थी, वो यहाँ पर गिर गई थी। और बिल्डिंग गिरने के बाद यहाँ पर बड़ा नुकसान भी हुआ था, आर्थिक नुकसान भी हुआ था और बड़ी जनहानि भी हुई थी। आठ लोगों की इस बिल्डिंग के मलबे में दबकर मौत हो गई थी और साथ ही साथ यहाँ पर करोड़ों का जो माल था वो भी यहाँ पर ख़राब हो गया था। हम आपको दिखाना चाहेंगे, यहाँ पर एक मोबाइल कंपनी का भी यहाँ पर जो था कारोबार था, नीचे सबसे नीचे वाली बिल्डिंग उसके ऊपर एक दवा कंपनी थी, उसके ऊपर एक ऑफिस और था और दवाओं के आपको यहाँ पर रैपर दिख रहे होंगे, मोबिल के यहाँ पर आपको मोबिल भी दिख रहा होगा। एक एक कंपनी थी मोबिल कंपनी, मोटल कंपनी, उस कंपनी के यहाँ पर जो है कारोबार किया जाता था। और निश्चित रूप से यहाँ पर सबसे बड़ी जनहानि तो ये हुई है कि जो मोटल कंपनी के जो मालिक थे जसवीर साहनी, उनकी यहाँ पर इस घटना में मृत्यु हो गई थी। और यहाँ पर ख़ास तौर पर अगर देखें तो बड़ी जनहानि हुई है, आर्थिक हानि भी हुई है। पर सवाल यहाँ पर जस का तस है कि आखिर बिल्डिंग गिरी कैसे, क्योंकि तमाम तरह के सवाल यहाँ उठाए जा रहे हैं। कोई यहाँ पर बिल्डिंग की कमज़ोर होने की बात कर रहा है, कोई बता रहा है कि पानी रिस रहा था, कोई कह रहा है कि यहाँ पर अधिकारियों की लापरवाही है, उन्होंने जब बिल्डिंग बन रही थी तब ध्यान नहीं दिया, कोई कह रहा है कि ओवरलोड था। खैर यहाँ पर कारण क्या रहा है वो तो यहाँ पर जांच में निकलकर सामने आ जाएगा। पर कहीं ना कहीं ये बात सोचने वाली है कि कब तक ऐसी बिल्डिंगें गिरती रहेंगी, कब तक यहाँ पर लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ेगा। यहाँ पर कारोबार भी चौपट हुआ है और साथ ही साथ यहाँ पर लोगों को बड़ा नुकसान हुआ है। अब सरकार इस मामले में कितनी सहायता करती है, कारोबारियों की कितनी सहायता करती है जिसमें हताहत हुए हैं, जिनकी जान चली गई है, या यहाँ पर आने वाले समय में किस तरह से फिर व्यापार को स्थापित किया जा सकेगा, वो समय के अनुसार देखने वाली बात होगी। पर एक बात तो स्पष्ट है कि अब समय आ गया है तमाम तरह की ऐसी कार्रवाई करने का जो व्यवस्थाओं को समझे और कम से कम ऐसे हादसे ना हो। यहाँ पर ज़रूरत है कि निष्पक्ष जांच की और व्यवस्थाओं की जो कि इस तरह के हादसे ना हो और जनहानि और आर्थिक हानि ना हो सके।
तो ये हमने देखा बिल्डिंग जहां गिरी उस जगह की एक सप्ताह बाद की हालत पर। अब हम आपको दिखाएंगे वो व्यवस्था जो अब तक केवल नजरअंदाज की गई।
ट्रांसपोर्ट नगर हादसा हुआ और यहाँ पर सबकी एक ही राय है कि यहाँ पर क्या कारण रहा, कारण क्या है वो आने वाले समय की जांच में स्पष्ट हो जाएगा। और अधिकारियों ने यहाँ पर अलग-अलग बिल्डिंगों के जांच के आदेश भी दे दिए हैं। पर अगर हम ट्रांसपोर्ट नगर की बात करें, इस योजना की बात करें, तो यहाँ पर हम आए हैं और हम देख रहे हैं कि आखिर ट्रांसपोर्ट नगर की स्थिति क्या है, जिससे भी मालूम पड़ सके कि आखिर में इस व्यवस्था का, इस घटना का जिम्मेदार कौन है। ट्रांसपोर्ट नगर में जहां पर हादसा हुआ है उसके ठीक बगल वाली गली में से खड़े हुए हैं, वो आपको दिखाना चाहेंगे कि यहाँ पर आधे पाँव तक पानी भरा हुआ है। ये व्यवस्था है और निश्चित रूप से पानी यहाँ भरा हुआ है। पानी का एक अपना प्रॉपर्टी होती है, तरीका होता है कि पानी नींव में बैठता है और जब नींव कमज़ोर होगी तो नुकसान होगा, यानी ट्रांसपोर्ट नगर जैसी अन्य घटनाएं भी यहाँ हो सकती हैं। फिलहाल सरकार यहाँ पर जांच करेगी, जांच क्या करेगी वो अलग देखा जाएगा। फिलहाल एक यहाँ बंदा काम करता है उससे पूछते हैं, क्या भाई क्या बोलते हो, कब से काम कर रहे हो यहाँ पर?
एक साल।
और पानी से भरा रहता है?
हाँ पानी ऐसे भरा रहता है।
बरसात में भरता है, हमेशा भरा रहता है?
नहीं हमेशा।
हमेशा भरा रहता है। क्या करते हो, कैसे आगे निकलते हो फिर, कैसे निकलते हो आगे?
आएँ? किनारे से।
कितना कितना पानी रहता है यहाँ पर?
इतना इतना पानी है बीच में। रोज झगड़ा होता है।
किससे झगड़ा होता है?
यही मोहल्ले में।
मोहल्ले झगड़ा होता है, पानी इधर भरता है, डर लगता है।
पानी हाँ हाँ डर लगता है।
चलिए ठीक है।
इतना इतना पानी भरा है उस कोने में।
हम्म, क्या
पानी और से बारिश होती है तीन तीन बारिश होती है पूरे भर जाता है।
सर दो दिन से बारिश नहीं हुई है यहाँ, इस वजह से इतना कम है पानी।
हाँ, अच्छा
और जब बारिश होती है तो गोडाउनों में पानी जाता है, नाली सब बंद है यहाँ।
अच्छा, क्या इसके लिए अधिकारियों से संपर्क किया गया?
अरे बहुत बार, बीसों बार किया गया है।
अच्छा,
हम तो बीस साल से देख रहे हैं ये रोड ऐसे ही पड़ी हुई है।
बीस साल से देख रहे हैं।
बिल्कुल।
चलिए, यहाँ पर उन्होंने बताया कि 20 साल से हम लगातार ऐसा देख रहे हैं, मुख्यमंत्री पोर्टल पे भी कहा गया है।
हाँ।
एक साहब और हैं, क्या यहीं पर आपका आपस है?
हमारा ऑफिस यही सामने ही है।
अच्छा,
कम से कम बीस साल से मतलब हमारा ऑफिस है।
हम्म हम्म
तीन साल से रोड इतनी ख़राब है कि आए दिन दो तीन लोग गिरते हैं, मोटरसाइकिल वाले, पैदल वाले।
हम्म
यहाँ पे लहू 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 लुहान होते हैं, झगड़ा होता है, गाली गलौज भी होता है, गाड़ियाँ खड़ी रहती है, लोग आते जाते हैं।
हम्म हम्म हम्म। यहाँ हम देख रहे हैं मलबा भी है, पानी भरा हुआ है, बीमारी फैलने की भी आशंका रहती है।
पूरी पूरी बदबू मारता है ये।
अच्छा,
ये अभी एक दिन के बाद ये पानी बदबू मारने लगेगा, जैसे जैसे पानी कम होगा वैसे वैसे बदबू मारने लगता है।
क्या निकालने के प्रयास किए गए इसके?
इस कोई प्रयास नहीं किया। 500 बार मुख्यमंत्री पोर्टल में कम से कम शिकायत हुई है हमारे द्वारा।
अच्छा, पर कोई सुनवाई नहीं।
हाँ, कोई कोई सुनवाई नहीं, केवल आश्वासन मिलते हैं।
ये बगल में आपकी बिल्डिंग गिरी है, आठ लोग मर गए हैं, बीस लोग घायल हुए हैं।
ऐसे गिरी है, ऐसे ऐसे पानी भरता है, नींव में जाता है तो जमीन में पानी जाएगा तो बिल्डिंग गिरेगी ही, पिलर बैठेगा ही।
हम्म हम्म, चल चल ठीक है, ठीक है। थोड़ा जाना हमारे लिए कठिन है, तब भी हम जाके प्रयास करेंगे। एक साहब और खड़े हैं, इनकी राय भी ले लेता हूँ। फिलहाल यहाँ पर उनको बुलाना पड़ेगा क्योंकि अगर हम जाएंगे तो शायद यहाँ पर कब चलिए उनको पास चलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जाना संभव नहीं है, गाड़ियाँ भरी जाती हो। पर हिम्मत दूंगा इन लोगों की जो यहाँ पर रह के इस व्यवस्था में व्यापार कर रहे हैं। क्या बोलेंगे?
अरे ये इस यहाँ की व्यवस्था जो बिल्कुल गड़बड़ है और रोड जो है कि रोड की आज स्थिति आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे कुछ बताने की जरूरत नहीं है। देख लीजिए जरा साइड से ये गाड़ियों के टायर, जो गाड़ियाँ जाती हैं टायर यहाँ पे धंस जाते हैं।
हम्म,
कल तो एक छोटा हाथी पलटने से यहाँ बच गया इस गड्ढे के अंदर, और पलटता तो दो तीन आदमी उसमें मर जाते।
जी, अच्छा,
और इसके लिए कई बार कंप्लेंट हुआ, बन जाएगा बन जाएगा, तीन साल से रोड में सुन रहा हूँ बन जाएगा, लेकिन अभी तक बना नहीं।
किस किस अधिकारी संपर्क किया गया यहाँ पर बना?
अरे यहाँ हमारा एसोसिएशन मिलकर कई बार कंप्लेंट किया है, एसोसिएशन एसोसिएशन द्वारा इस कंप्लेंट किया गया है, ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन द्वारा, तो इसकी सुनवाई नहीं कुछ हो रही है।
अच्छा अच्छा,
बताइए कैसे काम किया जाए। गाड़ियाँ आती हैं, लोग देख भाग के घूम जाते हैं उधर से।
और लोगों की राय भी जान लेते हैं। भाई साहब और खड़े हुए हैं, क्या बोलेंगे भाई? यहाँ पर स्थिति बड़ी खराब है, ट्रांसपोर्ट नगर चूंकि घटना हो गई इसलिए यहाँ पर आना हो गया और देखना हो गया कि आखिर में इस योजना का क्या हाल है जहाँ पर लोग काम करते हैं।
इसके लिए हम लोगों ने जो है विगत कई वर्षों से निरंतर प्रयास किया जाता है। मुख्यमंत्री पोर्टल पे कई बार शिकायत की गई, वहाँ से सिर्फ आश्वासन मिलता है कि आगे कार्रवाई के लिए भेज दिया गया है, कोई कार्रवाई नहीं। पानी चारों तरफ जल जमाव रहता है, मच्छर पैदा होते हैं, लोग गिरते हैं। एक स्ट्रीट लाइट खराब है, इसके लिए भी जो है कम से कम बीस बार फ़ोन किया गया मुख्यमंत्री पोर्टल पे, आज तक कोई सुनवाई नहीं हो पाई जो है।
पानी भरता है तो बीमारी फैलने का भी अंदेशा रहता है।
बिल्कुल सर, मच्छर सर कुछ नहीं सर, कभी कोई फागिंग नहीं हुई यहाँ पे जो है।
क्या क्या फॉगिंग वॉगिंग होती है क्या? हाँ।
यहाँ पे सारी व्यवस्था भगवान भरोसे चल रही है।
अच्छा,
जो भी आप बोलो कंप्लेन करो तो उसका मतलब ये होता है कि ये काम पूरा किया जाएगा, ठीक है, बस आश्वासन मिलता है सरकारी।
तो पर सरकार भगवान भरोसे नहीं चलती है। नगर निगम में आपने संपर्क किया फॉगिंग के लिए, पानी निकलवाने के लिए, लाइट के लिए जो आपने बताया।
सर पर डे कंप्लेन की जाती है मुख्यमंत्री पोर्टल पे, कोई सुनवाई आज तक नहीं हुई है।
मैं आपको दिखाना चाहूँगा, एक यहाँ पर जिस तरह से पानी भरा हुआ है, लोग अपने किनारे से गाड़ी ले लेके आ रहे हैं। देखिए यहाँ पर एक साइकिल चालक भी है, एक मोटरसाइकिल भी है, लोग यहाँ निकल रहे हैं। बड़ा कारोबार यहाँ पर होता है, ट्रांसपोर्ट का यहाँ पर ऑफिस है, यहाँ पर सप्लाई होती है पूरे शहर में, तमाम तरह की व्यापारिक गतिविधियाँ यहाँ पर होती है। इसका यहाँ हालत देखिए, जहाँ पर एक तरफ सरकार बोलती है कि हम व्यापार को बेहतर करेंगे, सरकार बोलती है कि व्यापारियों की सुरक्षा के लिए, उनकी सहूलियत के लिए हम प्रतिबद्ध हैं, पर कहीं यहाँ पर जो व्यवस्था देखने को नजर आ रही है वो कहीं ना कहीं बताती है कि अभी भी इस व्यवस्था में काफ़ी काम होना बाकी है। और जो दावे हैं अधिकारियों के, सरकार की अपनी मंशा है, सरकार बोलती है कि हम बेहतर करें, पर कहीं ना कहीं जो अधिकारी हैं वो सरकार की जो मंशा है उसको पलीता लगाते नजर आ रहे हैं। और वही देखता है कि मामला ढाक के तीन पात। अब आने वाले स्थिति में क्या यहाँ पर बेहतर होगा, यहाँ पर कितनी सुनवाई होगी और कितना यहाँ पर लोगों को बचाया जा सकेगा इस तरह के हादसों के होने से, क्योंकि अगर इस तरह की गतिविधि बनी रही, पानी भरता रहा, तो भविष्य में इस तरह की घटना और भी हो सकती हैं, जहाँ पर जनहानि भी होगी, आर्थिक हानि होगी। अब सरकार से निवेदन है और शासन से यही उम्मीद की जा सकती है कि कम से कम ऐसी व्यवस्था को सुधारा जाए और जो सरकार बोलती है, संकल्पित है व्यापारियों की सुरक्षा और सहूलियत के लिए, उसको पूरा किया जा सके। क्या पसंद दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, cnews Bharat, लखनऊ।
तो ये देखा आपने कि ट्रांसपोर्ट नगर की हालत क्या है और जिम्मेदार केवल खानापूर्ति करने में लगे हैं। व्यवस्थाओं के नाम पर केवल यहाँ के व्यापारियों को ठगा जा रहा है। यहाँ के एक तरफ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ व्यापारियों की सुरक्षा और सहूलियत को लेकर संकल्पित हैं, पर लखनऊ के अधिकारियों की ऐसी कोई मंशा नजर नहीं आती। चलिए तो हम आपको रूबरू कराते हैं यहाँ की सफाई और अन्य व्यवस्थाओं से, जिसमें आपको बीमार होना हो तो ट्रांसपोर्ट नगर की तरफ आ सकते हैं। यहाँ जगह-जगह भरा पानी, कूड़े का ढेर, रुका हुआ पानी आपको बीमार करने के लिए पर्याप्त है। स्थिति यह है कि खंबा है पर लाइट नहीं, और यहाँ आपको रोड में गड्ढे नहीं बल्कि गड्ढे में रोड दिखेगी।
cnews का काफिला आगे बढ़ा है और ट्रांसपोर्ट नगर जहाँ पर बिल्डिंग गिरी थी, उस बिल्डिंग थोड़े नज़दीक में हम बगल वाली गली में है और यहाँ गली में आपको दिखाना चाहेंगे कि व्यवस्थाओं का अंबार, यानी कि इतनी अच्छी व्यवस्था यहाँ पर है। पहले तो हम आपको दिखाना चाहेंगे कि कूड़े का ढेर वहाँ से चला आ रहा है, मेन रोड से कूड़े का ढेर चला आ रहा है, जो कि संक्रामक बीमारी के लिए खुला निमंत्रण है कि यहाँ पर आइए और बीमार होइए, क्योंकि यहाँ पर डेंगू, मलेरिया, तमाम तरह की जो मच्छर है, चिकनगुनिया के मच्छर हैं, वो सारे आपको आपको उपलब्ध मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर नगर निगम ने आपके बीमार होने की पूरी व्यवस्था कर रखी है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये पुलिया के पास हम खड़े हैं, पुलिया हम आपको दिखाना चाहेंगे, ये पुलिया है, वहाँ पर पानी भरा हुआ है। और निकासी की अगर हम बात करें तो निकासी और जो है वो देखिए इतने छोटे, कुल मिला के यहाँ पर जो निकासी है वो ब्लॉक हो रखी है, ना पानी जा रहा है ना पानी आ रहा है। और जब पानी आता जाता नहीं है तो वहाँ पर बीमारी फैलती है, मच्छर पनपते हैं और तमाम तरह की संक्रामक बीमारी फैलने की पूरी पूरी अंदेशा रहता है। पर फिलहाल अपने मुद्दे पर आते हैं और मुद्दा यहाँ पर हमारा वही है। फिर हम आ जाते हैं यहाँ पर व्यवस्थाओं की तरफ। तो जो हमने बगल की गली में देखा, वही सामने गली में भी यही हालत है। यहाँ पर भी बड़े बड़े गड्ढे हैं, गड्ढों के साथ यहाँ पर आवागमन की स्थिति बड़ी ख़राब हो गई। और ये यहाँ के जो लोग हैं वो बताते हैं कि जब यहाँ पर पानी गिरता है, झमाझम बारिश होती है, तो यहाँ पर पानी भर जाता है और पानी उनके दुकानों में, उनके गोदामों में भी जाता है। हम ट्रांसपोर्ट नगर में खड़े हैं, एक ऐसी ट्रांसपोर्ट नगर योजना जहाँ पर लखनऊ के जो व्यापारिक गतिविधियाँ हैं वो यहाँ पर होती है, माल का यहाँ पर लोडिंग होती है, माल भेजा जाता है लखनऊ में अलग अलग व्यापारिक प्रतिष्ठानों पर। और कहीं ना कहीं यहाँ पर जो स्थिति है बड़ी गंभीर है और यहाँ के जो निवासी हैं वो यहाँ पर स्पष्ट रूप से बता रहे हैं कि पाँच सौ से ज़्यादा बार मुख्यमंत्री पोर्टल पर भी सूचना दी गई है, अधिकारियों से भी कहा गया है, पर यहाँ पर केवल एक व्यवस्था नहीं बल्कि सारी व्यवस्थाएं खराब हैं। चाहे हम लाइट की बात करें, चाहे निकासी की बात करें, चाहे हम रोड की बात करें, चाहे गड्ढों की बात करें, चाहे कूड़े के अंबार की बात करें, यहाँ पर स्थिति बिल्कुल ख़राब है, बदहाल स्थिति है राजधानी लखनऊ के ट्रांसपोर्ट नगर योजना की। अब यहाँ सवाल उठता है अधिकारियों का, जो यहाँ पर काम करने के लिए लगाए गए हैं वो काम क्यों नहीं करते हैं, अब तक यहाँ पर पहल क्यों नहीं की गई और क्यों यहाँ पर नागरिकों को, लखनऊ की जनता को मरने के लिए छोड़ दिया गया है। आइए यहाँ पर स्वागत है आपका बीमारियों के साथ, मच्छरों के साथ, क्योंकि यहाँ पर हम हैं लखनऊ की ट्रांसपोर्ट नगर योजना में। सरकार को यहाँ पर जो मंशा है वो पलीता लगाते हैं अधिकारी और सुनवाई के नाम पर केवल होता है मामला ढाक के तीन पार। क्या पर्सन दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, CNEWS Bharat, लखनऊ।
चलिए, हमने बहुत कुछ देखा, अब हम जानेंगे यहाँ की बदहाल हालत का कारण। यहाँ के यानी ट्रांसपोर्ट नगर व्यापार मंडल एवं वेयरहाउस ओनर्स एसोसिएशन के अध्यक्ष टीपीएस अनेजा ने जिस पर जानकारी देते हुए उन्होंने बताया कि यहाँ के हालात लंबे समय से ऐसे ही हैं। सरकार को हमसे टैक्स तो सब चाहिए, पर व्यवस्था की बात कोई नहीं करना चाहता। ट्रांसपोर्ट नगर केवल अधिकारियों की लापरवाही की सजा भुगत रहा है, चाहे बिल्डिंग बनते समय की जांच हो या बुनियादी सुविधाओं की बात हो।
सर्वप्रथम तो जो ये घटना एक प्राकृतिक रूप से जो घटना घटित हो गई है, इसमें जो आठ व्यक्तियों की जो मृत्यु भी हो गई, कुछ घायल हुए, उन सबके प्रति हमारी संवेदनाएँ हैं पूरे ट्रांसपोर्ट नगर की तरफ से। किंतु यदि जिस प्रकार की घटना घटी हुई है, अगर देखा जाए तो इतना जल भराव की यहाँ समस्या है, नालियाँ भरी रहती हैं, नालियाँ टूटी हुई हैं, कई एट्टी परसेंट नालियाँ ही नहीं हैं, सड़कों पे पानी बहता है, तो ये पानी आखिरकार जाए कहाँ? कुछ ना कुछ तो इसका भी दोष है। बाकी एक इसका जांच चले, क्या है, क्यों बिल्डिंग गिरी, इसके लिए जांच समिति प्रशासन ने गठित की है। जब उसकी जांच भी संपूर्ण हो जाएगी तब पिक्चर आप पूरी क्लियर हो जाएगी इस बिल्डिंग का ढहने का कारण क्या बना।
पिछले दो वर्षों से, लगातार ढाई वर्षों से यहाँ पर नगर आयुक्त महोदय को, महापौर महोदय को, सबको, जोनल जोनल अधिकारियों को, सबको इस घटना घटना से होने से पूर्व ही कितनी बार उनको पत्र, उनको विजिट तक कराया जा चुका है कि यहाँ पर आप आके देखिए। उन्होंने स्वयं आके देखा भी है। आज से सवा दो साल पहले जन्माष्टमी वाले दिन नगर आयुक्त महोदय खुद आए और यहाँ पर आकर के उनकी फ्लीट जो है, उनकी फ्लीट भी उसी गड्ढे में फंस गई थी, उस गड्ढे से निकाली गई और उसके बावजूद उन्होंने कहा था कि कुछ ही समय में इसको भी बरसात ख़त्म हो जाए, मैं अभी मलबा डलवा देता हूँ और इसको with in a two three months बन जाएगी। लेकिन आज उसके भी ढाई वर्ष बीत गए हैं, कहीं सड़क का निर्माण नहीं हुआ, पूरा पूरा पानी भरा रहता है, कहीं पर भी किसी प्रकार की कोई भी स्ट्रीट लाइट्स वही पुराने उस ज़माने की लगी हुई हैं। आज यहाँ पर किसी प्रकार की भी नगर निगम से हमको सुविधा कोई नहीं मिल पा रही है। सर, हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी तो प्रदेश को बहुत ऊंचा ले जाना चाहते हैं। यहाँ पर ऐसी ऐसी कंपनियों का व्यापार है, करोड़ों रुपए का यहाँ से जीएसटी जा रहा है। अगर इसी को सुधार ले तो यहाँ से और अच्छा इनको कुछ एक प्लान्ड सिटी, प्लान्ड एक ट्रांसपोर्ट नगर बसाया गया था, अगर इसकी समुचित व्यवस्था है, सब कुछ ठीक से कर दें तो आज यहीं से इनको ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ जो जाना चाह रहे हैं वो यहीं से इनको बेसिक मिल जाएगा।
कुल मिलाकर ट्रांसपोर्ट नगर अब बड़ी चर्चा में है यहां हुए हादसे को लेकर, पर एक चर्चा और भी शुरू हो गई है यहां के खराब व्यवस्थाओं की। और सब जानते हैं खराब व्यवस्थाएं केवल दुर्घटनाओं की जननी होती है। अब गौर करने वाली बात होगी कि इस दर्दनाक घटना से सबक लेते हुए हमारे प्रदेश के अधिकारी इस पर संज्ञान के साथ कोई कदम उठाकर व्यवस्थाओं को ठीक करेंगे या फिर नए हादसे का इंतजार करेंगे और हादसे के बाद सारा दोष जनता पर मढ़ देंगे। क्योंकि मुस्कुराइए, आप लखनऊ में हैं, जब तक खुद के भरोसे हैं ना कि शासन के। फिलहाल हमारी इस खास पेशकश में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS BHARat. हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।